तो question क्या है if the ratio of a length of a side of two square are two ratio three then the ratio of their area is एक question में क्या बोला गया कि जो आपका ratio है ना किसी दो square की side का ratio दिया हुआ है कितना दिया हुआ है two ratio three दिया हुआ है ठीक है ना आप क्या पूछा area पूछा तो area क्या होता है square का होता है side का क्या होता है square होता है तो simply कि अगर ये d00 side दी थी तो अगर two square करेंगे तो क्या होगा ठीक ना और अगर three square करेंगे तो क्या होगा तो बस simply swap कर दियो क्या है जाएगा four ratio nine क्या जाएगा इनका area का ratio आएगा ओके दोस्तों अपना आंचा क्या होगा फॉर्थ रिश्यो नाइन होगा तो आप्शन कौन सा है तो आप्शन नम्मर कैसा फॉर्थ क्या होगा इसका आंचार होगा